हेलो स्टूडेंट्स, फिर से आप लोगों का आज इस मेरे क्लास में स्वागत है। आज हम उपस्थित हैं Gender bias टॉपिक के साथ। आप लोग के जो पेपर है जेंडर स्कूल एंड सोसाइटी से, तो उन्हीं से रिलेटेड ये टॉपिक आज हमने लिया है Gender bias का। तो Gender bias कहने का मतलब है कि लिंग भेद क्या है। तो सबसे पहले लिंग भेद को समझना होगा कि लिंग भेद हम लोग किसे कहते हैं। तो सबसे पहले हम ये बताना चाहेंगे कि लिंग लिंग भेद या फिर लिंगवाद भेदभाव, जो ये लिंग भेद का जो भेदभाव है, किसी व्यक्ति के लिंग या लिंग के आधार पर पूर्वाग्रह या भेदभाव है। यानी कहने का मतलब है कि एक लिंग का दूसरे के व्यक्ति से बेहतर होना, यानी कि एक व्यक्ति का, एक लिंग का व्यक्ति दूसरे के व्यक्ति से बेहतर होना, ये लिंग भेद को कहीं ना कहीं दर्शाता है। और ये जो दृष्टिकोण, लिंगवादी दृष्टिकोण, लिंग की भूमिकाओं के परंपरागत रूढ़िवादों से जुड़ा हो सकता है। तो आ, आगे हम लोग इसको और भी विस्तार से समझते हैं। तो सबसे पहले पक्षपात यानी कि ब्यास क्या है। लिंग भेद को जानने से पहले हम लोग पक्षपात को जानते हैं। तो इसमें हमने कुछ पॉइंट्स आप लोगों को यहाँ पर हमने हाइलाइट्स किया है। तो सबसे पहला है, इसका जो पहला पॉइंट है, इसका अर्थ है कि जानकारी किसी एक विशेष दृष्टिकोण से आई है। तो कहने का यही मतलब है कि जो भी हमारे जो रूढ़िवादी जो दृष्टिकोण सदियों से चली आ रही हैं, उन्हीं एक विशेष दृष्टिकोण से ये पक्षपात का रूप बना है। दूसरा जो पॉइंट है कि सोच का व्यक्तिपरक तरीका है जो कहानी का सिर्फ एक पक्ष प्रस्तुत करता है, जो कभी-कभी गलत जानकारी व गलत धारणा बनाती है। ये बात भी सच है, क्योंकि कोई भी स्टोरी का हम लोग एक ही पक्ष को, ज़्यादातर हम लोग एक ही पक्ष को देखते हैं, दूसरे पक्ष को कहीं ना कहीं उसे हम इग्नोर करते हैं। तो जाहिर सी बात है कि ये एक गलत जानकारी को साबित करता है, क्योंकि हमें ये चाहिए कि उस कहानी के दोनों ही पक्ष को समझना होगा और इसके बारे में हमें उसका निष्कर्ष निकालना होगा। तीसरा जो बातें हैं, पक्षपात किसी एक विशेष सोच को मानने के लिए कोशिश करना है। ये भी सही है कि हम लोग एक विशेष सोच को मानने के लिए ही कहीं ना कहीं पक्षपाती रूप की धारणा को अपनाते हैं। आगे चलते हैं। पक्षपात पहचानना मुश्किल है क्योंकि यह अचेतन रूप से विद्यमान है। आ, किसी भी पक्षपात को हम लोग ऐसे ही नहीं पहचानते हैं, सभी के अंदर पक्षपात का गुण छिपा हुआ रहता है। बस समय और दृष्टिकोण के माध्यम से यह कहीं ना कहीं एक विशाल रूप ले लेता है, लेकिन ये सभी के अंदर छिपा हुआ रहता है जो अचेतन है। आगे जो बातें इसमें कही गई है कि पक्षपात अनजाने में और जानकर किसी भी रूप में हो सकता है। ये अनजाने में भी हो सकता है और जानकर भी हो सकता है। आगे जो है, पक्षपात के क्रम को जानने के बाद लिंग या भेद क्या है? तो सबसे पहले वह व्यवहार जो किसी एक लिंग के लिए पक्षपात दर्शाता है, ठीक है, किसी एक के, एक के लिए, यानी पुरुष स्त्री में हो तो किसी एक लिंग के लिए वो पक्षपात दर्शाता है, वो लिंगीय भेद कहलाता है। पुरुषों और महिलाओं के प्रति उनके लिंग के आधार पर असमान व्यवहार। तीसरा जो बातें इसमें कही गई है, एक लिंग दूसरे लिंग की तुलना में अधिक शक्तिशाली मानने की अवधारणा। पक्षपात वहीं से स्टार्ट होता है कि प्रत्येक लिंग कहीं ना कहीं एक दूसरे से सर्वश्रेष्ठ मानने की इच्छा रखता है। अब आगे हम लोग चलते हैं इसके भेद, टाइप्स ऑफ बियासेस का जो इसमें प्रकार है उसमें से है जेनेरिक, जातिगत। हम लोग देखते हैं कि लिंग भेद कहीं ना कहीं जातिगत मामलों के तौर पर ज़्यादातर देखे जाते हैं, यानी जाति के आधार पर लिंग भेद हमें देखने को मिलता है। दूसरा जो है स्पीसीज बेस्ड, प्रजातीय, प्रजातियों के मामले में भी अनेक भारत में अनेक ऐसे प्रजातियां हैं कि जिनमें लिंग भेद का जो दृश्य है वो देखने को मिलता है। जेंडर, जेंडर कहने का मतलब है कि पुरुष और स्त्री में कहीं ना कहीं हाँ ये धारणा बनी हुई है कि पुरुष सर्वश्रेष्ठ है, महिला उससे कम है, तो ये लिंग भेद को दर्शाता है। भाषा के आधार पर, भाषा के आधार पर ये विविधता देखने को मिलती है। रंग भेद के आधार पर, सांस्कृतिक के आधार पर, आर्थिक के आधार पर और स्थानगत के आधार पर, ज्योग्राफिकल, यानी कि कहने का मतलब है कि अलग-अलग स्थानों में अलग-अलग रूपों में हमें लिंग भेद कहीं ना कहीं देखने को मिलता है। अब है रीजन्स ऑफ gender bias में अगर हम लोग देखते हैं कि इसके रीजन्स क्या-क्या हैं, सबसे पहला जो है वो है कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस, यानी कि मान्यताएं। gender bias में अगर बात करते हैं इसके कारणों में तो सबसे अगर प्रमुख है तो वो मान्यताएं। ऐसे बहुत सारी ऐसी मान्यताएं अभी भी जीवित हैं, रूढ़िवादी दृष्टिकोण जीवित है कि ये gender bias को कहीं ना कहीं इसके कारण के रूप में विद्यमान है। अशिक्षा भी कहीं ना कहीं लिंग भेद के कारण में जाना जाता है। सबसे बड़ा और मेजर इफेक्ट है अशिक्षा। गवर्नमेंटल एपथी, सरकारी उदासीनता, वो अभी भी स्वतंत्रता के इतने वर्षों के बाद भी हम देख रहे हैं कि महिलाओं के उत्थान के लिए उतनी जो कानून बननी चाहिए उनके विकास के लिए, उनके आ, उनके एम्पावरमेंट के लिए तो अभी भी इसमें सरकार उदासीन, सरकारी उदासीनता को ही दर्शाती है। आगे जो है सामाजिक कुप्रथाएँ, बहुत सारे ऐसी कुप्रथाएँ हैं जैसे social evil, dowry system, child marriage, बहुत सारे ऐसे हैं कि ये भी gender bias को दर्शाते हैं। संकीर्ण विचारधारा अधिकतर भारतीय समाज में ऐसी विचारधारा बनी रहती है कि वे स्त्री और पुरुष में सामान्यतः किसी भी बात को लेके अपनी विचारधारा को कहीं ना कहीं वो सूक्ष्म मानते हैं, नैरो मानते हैं, तो इससे gender bias की जो घटना है वो कहीं ना कहीं बढ़ती है। जागरूकता का अभाव, मनोवैज्ञानिक विचारधारा, दोषपूर्ण शिक्षा, कहीं ना कहीं आज की शिक्षा व्यवस्था भी ऐसी शिक्षा व्यवस्था को दर्शाने में सफल नहीं हुई है कि हम लोग अधिक से अधिक महिलाओं की भागीदारी उसमें सुनिश्चित कर पाएँ, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि आज भी ऐसे समाज हैं कि महिलाओं को, बच्चों को स्कूल नहीं भेजा जाता है, तो कहीं ना कहीं ये gender bias के कारण के रूप में विद्यमान है। आगे चलते हैं, methods to fight against gender bias. Gender bias को रोकने के लिए क्या-क्या हम लोग विधियों का यूज करेंगे ताकि इसे रोका जा सकता है। सबसे पहले तो इसके जो फैक्टर्स कारण हम लोग इसके पहले वाले स्लाइड में देखें कि अशिक्षा, तो सबसे ज़रूरी है कि जन शिक्षा का प्रसार करनी चाहिए, सबों को शिक्षा देनी चाहिए, तभी जाके हम लोग gender bias को रोक पाएंगे। दूसरी जो बात है अवेयरनेस, जागरूकता, पॉलिसीज एंड प्रोविजन, सरकार द्वारा ऐसी पॉलिसीज निकालनी चाहिए महिलाओं के उत्थान के लिए ताकि gender bias को रोका जा सके। बालिका शिक्षा का विकास समुचित रूप से करना चाहिए और इसको अधिक से अधिक बढ़ावा मिलना चाहिए। आगे जो बातें कही गई है इम्प्रूवमेंट इन एजुकेशन सिस्टम, शिक्षा प्रणाली में सुधार की बात अगर कहा जाए तो करिकुलम में ऐसे कॉन्सेप्ट जोड़ा जाए ताकि महिलाओं की शिक्षा के प्रति हम लोग जागरूक हो सके और प्रत्येक समाज अपनी बालिकाओं की जो शिक्षा है उसको सुनिश्चित कर सके। आगे जो पॉइंट है establishment of vocational schools for girls, बालिकाओं हेतु व्यावसायिक विद्यालयों की स्थापना। हम ये अधिकतर देखते हैं कि हमारे समाज में ऐसा कॉन्सेप्ट अभी भी विकसित है कि बालिकाओं को वोकेशनल एजुकेशन की शिक्षा नहीं दी जाती है, क्योंकि उनका मानना है कि घर की बालिकाएं बाहर जाके काम नहीं कर सकती है, इसलिए उन्हें कहीं ना कहीं पीछे हटा दिया जाता है। तो ऐसी जो व्यवस्था है उसे हम लोग को कहीं ना कहीं आगे आना होगा और उनके लिए व्यावसायिक विद्यालयों की स्थापना करनी होगी ताकि वो अपने पैर में खड़ा हो सके, अपने जीवन में आत्मनिर्भर बन सके, तभी जाके जो gender bias का जो कॉन्सेप्ट है उससे हम लोग निजात पा सकते हैं। सामाजिक कुप्रथाओं पर रोक, प्रिवेंशन ऑफ सोशल इविल्स, बहुत सारे अभी भारतीय समाज में बहुत सारे ऐसी कुप्रथाएँ हैं कि इसे रोकना बहुत ही ज़रूरी है। हमने कुप्रथाओं के बारे में आगे की स्लाइड में चर्चा किया। उन कुप्रथाओं को जल्द से जल्द अगर न रोका जाए तो gender bias की जो घटना है वो आगे बढ़ती रहेगी। कोशिश यही होनी चाहिए कि सामाजिक कुप्रथाओं पर हमें कहीं ना कहीं इसके आगे सोचना होगा। आगे जो है प्रशासनिक व संवैधानिक प्रावधान। संवैधानिक संविधान में ऐसे अनेक अनुच्छेद को, ऐसे अनेक कानून को बनाना होगा सरकार के नियमों के द्वारा, ताकि जो महिलाओं पर इतने सारे अत्याचार, उत्पीड़न या फिर उनकी शिक्षा की बात हो या फिर उनके वोकेशनल एजुकेशन की बात हो, अवेयरनेस की बात हो, जन शिक्षा की बात हो, सभी ऐसे प्रोविज़न संविधान में होना चाहिए, तभी जाके gender bias से हम लोग छुटकारा पा सकते हैं। तो आज gender bias में इतना ही। इस टॉपिक के माध्यम से आज हम लोगों ने जाना कि gender bias क्या है, इसके इसके कारण क्या है और इसे दूर करने के उपाय भी क्या है। इन सब के बारे में आज हम लोगों ने इस टॉपिक के माध्यम से जाना। उम्मीद है कि आप लोग को इस बारे में समझ आया होगा। Thank you.